तो सिक्की में आज पहले चौनन के लोगसभा चुनाव के साथ ही विधान सभा की 32 सीटो पर भी वोटिंग कराई गई है छिटपुत हिंसक घटनाओं को छोड़ मतदान लगभग शांती पूनर रहा हाला कि वोटिंग में वेट विलम के वज़र से अभी भी गैंक टॉक समेट प्रदेश के कुछ मतदान केंद्रों में लोग कतारों में खड़े हैं इस बीच इंडो नेपाल बॉर्डर के आखरी गाउं में भी वोटिंग की तस्वीरे सामने आई हैं यह गाउ माने बुंग दिन्ताम निर्वाचन शेतर के तहट आता है यहां भी मतदाताओं ने बढ़ चड़ कर वोटिंग में हिस्सा लिया और सिकेंज के पूर्वा मुख्यमंत्री तथा SDF अध्यक्ष पावन चामलिंग अपती बेटी तथा SDF नेता कोमल चामलिंग के साथ मतदान केंद्र पहुंची और अपना वोट डाला SDF पार्टी इस गुएंग टूर्म गवर्मेंट यहां पर बहुत बोटर्स हमरे जनता लोग थे यहां पर इसलिए मैं सुभी नहीं आया क्योंकि अगर मैं सुभी आता तो फिर मैं कैंड़िट भी हूं इसलिए मुझे सबचे पाले बोर्टिंग करने को मोगा मिलता तो मुझे अच्छा नहीं लगता क्योंकि इतना लोग घड़िया है तो फिर में जल्दी आया को अंतर जाके बोट डालना इसलिए मैंने बोटर्स को जनता को सम्मान करके मैं सुभी नहीं आया तो अभी जनता कम बोटर से काफी लोग ने अपनी बोट डाल चुके है इसलिए मैं अभी आया पूल चल रहा है लेकिन जिस तरह से लोग स्वातंतर प्रुवक नहीं बोट डाल पा रहे हैं क्योंकि बहुत जगह में रूलिंग पार्टी से काफी लोग डरे हुए हैं तोड़ा थ्रेटेनिंग दे रहे हैं और थोड़ा हिंसा घटना भी हुई है जैसे घ्यांटोग में आरी थांग में हुई हैं और मनली में हुई हैं और घ्यांटोग में हुई हैं तो इसलिए थोड़ा लोग डरे हुए अपने बिरभय होके स्वातंतर रूप से वह लोग बोट नहीं डाल पा रहे हैं